अगर आपका डाउट है हैंड रेज कर सकते हो। सिक्स पॉइंट अंशु का है, सिक्स पॉइंट एट का सेकंड पॉइंट। जिस जिसके डाउट है मैं एक एक करके ले लेता हूं, मैं यहीं बैठा हूं, कहीं जाना नहीं है, आराम से जाएंगे घर। देखिए क्वेश्चन में क्या कहता है, the capital structure of Radhika limited consist ordinary share capital, और इनके पास शेयर कैपिटल एक लाख दस लाख रुपए का है, जिसकी एक ही वैल्यू ये है, तो नंबर ऑफ शेयर्स निकल सकता है। एंड डिबेंचर दे रखा है आपको दस लाख रुपए का, दस परसेंट यहां से ब्याज निकल जाएगा। सेलिंग प्राइस पर यूनिट दे रखा है, वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट दे रखा है, फिक्स एक्सपेंस दे रखा है आपको दो लाख रुपए, इनकम टैक्स रेट दे रखा है आपको thirty percent, the sales level expected आपको एक लाख यूनिट पे सारा काम करके बताना है, टू आपको one lakh twenty thousand unit, यानी एक एक लाख यूनिट से लेके एक लाख बीस हजार यूनिट पे एक करके दिखाना है। You are required percentage increase in earning per share, यानी ईपीएस में कितना परसेंटेज अर्निंग बढ़ जाएगा। तो सिंपल सी बात है, एक एक लाख पे निकालेंगे, एक एक लाख बीस हजार पे निकालेंगे, डिफरेंस लेके परसेंटेज निकाल लेंगे। Degree of financial leverage एक लाख यूनिट पे एंड एक लाख बीस हजार, वो तो निकाल ही देंगे। कौन सा यहाँ पे ऑपरेटिंग नहीं पूछा, कौन सा पूछ लिया, financing. Degree of operating leverage एक लाख और एक लाख बीस हजार। देख रहे हो क्वेश्चन कैसे लंबा किया जा रहा है, एक ही बार बोल देते डिफरेंट टाइप ऑफ leverage निकाल दो, बात खत्म। आगे कहता है comment on the behaviour of operating and financial leverage. Operating और financial leverage के बिहेवियर, यानी बढ़ रहा है तो क्यों बढ़ रहा है, घट रहा है तो क्यों घट रहा है। In relation to increase production, एक से एक बीस में प्रोडक्शन गया तो क्या होगा। हालांकि देखा जाए तो ये क्वेश्चन इतना मुश्किल है नहीं, कर ही लेते हैं फिर, नहीं है तो। बस दो साल का डेटा है, पॉइंट बहुत सारे बना दिए हैं इस क्वेश्चन को डराने के लिए, और एग्जाम में पूछा गया है। एक लाख, एक लाख सर सेल्स, अब सेल्स देखिए कितने, एक लाख यूनिट पे मैं एक का बता देता हूं, इनटू में सेल्स दे रखा था दस रुपए पर यूनिट, तो दस लाख और बारह इंटू बारह लाख, ठीक है, माइनस वीसी, तो सर एक लाख यूनिट है और एक छह रुपए का है, छह लाख और बारह।
सात लाख बीस हजार। बताइए कंट्रीब्यूशन सर, चार लाख, चार लाख अस्सी हजार minus FC. Sir FC तो बता ही रखा है हर लेवल पे, क्योंकि कंपनी तो एक ही है ना। इसके बाद आ गया ईबीआईटी दो लाख और दो लाख अस्सी हजार माइनस इंटरेस्ट। सर इंटरेस्ट आपका डिबेंचर डेट दे रखा था, दैट इज दस लाख का, सॉरी ये रहा दस लाख रुपए का डेट है और दस परसेंट है तो एक लाख आएगा। मैं यहाँ निकाल देता हूँ दस लाख का into ten percent that is one lakh और वन लाख। अब आ जाएगा ईबीटी एक लाख और एक अस्सी, माइनस कर दो यहां से टैक्स। टैक्स है सवाल में तीस परसेंट है तो तीस हजार, फिफ्टी फोर थाउजेंड। अब आ जाएगा हमारा ईपीएस के अर्निंग पर शेयर कह लो या फिर अर्निंग फॉर इक्विटी या ईएटी लिख लेते हैं, सत्तर हजार और एक छब्बीस। अब एक एक क्वेश्चन बताते हैं। कहता है कि percentage increase earning per share में क्या परसेंटेज इंक्रीज होगा। पर शेयर को तो यही बटेगा ना, इसमें परसेंटेज कैसे पता करोगे कितना इंक्रीज हुआ, वही डिफरेंस। तो इसको थोड़ा क्वेश्चन तो देख लिया हमने, जगह बना ले थोड़ा, साफ कर देते हैं इसको। ओहो जीरो भी साफ हो गया। परसेंटेज चेंज इन ईपीएस, क्योंकि अल्टीमेटली ना यही पॉइंट ईपीएस में बटना है, अल्टीमेटली यही तो बटेगा। सोचो तो आप ईपीएस निकालोगे फिर चेंज निकालोगे तो कोई मायने नहीं रखता, आप सीधा इसी का डिफरेंस लेके कर सकते हो। हालांकि ईपीएस भी निकाल देते हैं, चलो। Number of shares, number of shares नंबर ऑफ शेयर्स देखा जाए तो ये कहता है कि भैया एक दस लाख का है, सौ रुपए का एक है तो दस हजार, और यहां भी दस हजार, यहां आ जाएगा कितना जीरो पॉइंट, यहां क्या आएगा बताओ, डिवाइड करो सेवन ईपीएस, और यहां बताओ ट्वेल्व पॉइंट सिक्स। अब इन दोनों का डिफरेंस ले लो, ईपीएस बोला है तो, तो कितना five point six divided by seven, कितने परसेंट चेंज आए बताओ, कोई बता सकता है? हाँ बस अस्सी, एटी परसेंट चेंज आ गया। बच्चों ने बता भी दिया sir eighty percent, eighty percent, eighty percent, eighty percent, सभी का जवाब आ गया लगभग लगभग एटी परसेंट। अदिति, जैद, नीशु, अभिषेक, दिया, सभी का जवाब आ गया सर एटी परसेंट। ठीक है, चलिए चलिए, आप सभी का आंसर आ रहा है, इसका मतलब आपको सब कुछ समझ में आ रहा है इस चैप्टर में। अब दूसरा पॉइंट कर ले, फर्स्ट हो गया, सेकंड कहता है फाइनेंशियल डीएफएल निकालना है, दोनों को अब निकालना है डीएफएल, तो मैं दो बार लिख देता हूं डीएफएल। इसका डीएफएल क्या निकलेगा आपका, डीएफएल निकालने के लिए दो लाख डिवाइडेड बाय सो एक लाख, कितने आ गए, इसका दो आ जाएगा, इसका दो अस्सी डिवाइडेड बाय एक अस्सी, वन पॉइंट फाइव फाइव। ये लो, इसका भी आंसर मिल गया हमें, सभी बच्चों ने आंसर इसका भी दे दिया। अब अगला कहता है डीओएल निकालो, तो डीओएल क्या आएगा, चार लाख डिवाइडेड बाय दो लाख दो, और चार अस्सी divided by two eighty, one point seven one. Comment on the behaviour of operating financial leverage increase production of the one to one twenty. तो आप देखिए यहां पे financial leverage दो है और यहां पे financial leverage घट गया, और सेम operating leverage भी हमारा दोनों जगह पे DOL degree of operating leverage, ठीक है। तो हमारा बिहेवियर क्या है, जैसे जैसे हमारा प्रोडक्शन लेवल बढ़ेगा, यानी एक बात तो आपको समझ में आ गया होगा, सेल्स बढ़ाओगे तो operating leverage क्या होगा, घटता जाएगा, क्योंकि operating leverage, फाइनेंसिंग leverage ये सब किस पे डिपेंड करते हैं, फिक्स कॉस्ट पे ही है दोनों। तो जैसे जैसे सेल्स बढ़ाओगे तो फिक्स कॉस्ट का दबाव कम आता जाएगा आपके ऊपर, और जैसे जैसे फिक्स कॉस्ट का बर्डन आपके ऊपर कम आएगा आपका काम करने का तरीका और एक्सपेंड हो जाएगा उस केस। तो यहाँ पे फिक्स कॉस्ट आपके अर्निंग का ही बराबर का फिक्स कॉस्ट है, यानी वन रहता है तो दो है, तो जितनी आपकी अर्निंग है, अर्निंग देखो कितना है, दो है, और फिक्स कॉस्ट भी कितनी है, दो है। यहाँ पे आपके अर्निंग के डबल तो नहीं है, अर्निंग के बराबर नहीं है, अर्निंग से थोड़ा ज्यादा है, जो कि आगे हमारा कितना वन पॉइंट सेवन, यानी इससे तीस परसेंट का कम है एक तरीके से देखा जाए तो। बेस्ट आपके लिए कौन सा है, मैं बेस्ट पे मार्क कर देता हूं, ये बेस्ट और ये बेस्ट। कंक्लूजन अगेन सेम। बताइए कोई डाउट? यश का आंसर, अदिति का, राम का, निशु का, अर्श का, किसी का कोई डाउट? क्लियर है? Shrey, Bhavna, Yash, no doubt clear, Preeti clear, Kanak clear, Gupta, Anish clear, Diya clear. चलिए बहुत अच्छी बात है सभी बच्चों का क्लियर क्लियर क्लियर। अंशु का कहना है सर एक बार आज की क्लास, एक होमवर्क हमने आपको ये वाला क्वेश्चन दे दिया और एक होमवर्क आपको ये वाला क्वेश्चन दे दिया। अगली क्लास में ये चैप्टर पूरी तरीके से हो जाएगा खत्म। एक ये एकदम छोटा सा क्वेश्चन है, मैं करा तो दूं, लेकिन मैं सोच रहा हूं यहाँ पे भी मैं लॉन्ग वाला करा दूं, और ये आप होमवर्क में करने के ट्राई करिएगा, होमवर्क में करने के लिए ट्राई करिएगा। बाकी मैं अगली क्लास में शॉर्टकट मेथड कैसे बना नहीं बना उस पर बताऊंगा। अगले पॉइंट पे आ जाओ। ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बस इसमें पता है कितनी बार करना पड़ेगा। एक ये प्लान है, एक ये प्लान है, प्लान है, है वही आपको ऑपरेटिंग, ये भी मैं करा दूंगा। चलो बार बार क्वेश्चन, परसेंटेज ईपीएस ये भी डिफरेंस से ले लेंगे। चलो बाकी के तो मैं करा दूंगा, ये छोटे छोटे से क्वेश्चन है।
यानी चार से पाँच क्वेश्चन रहते हैं जो मुझे कराना है, एक दो क्वेश्चन आपने करना है। चलिए अब किसी बच्चे का कोई डाउट है तो डाउट पूछ सकते हैं। स्क्रीनशॉट नहीं ले पा रहे हैं, हाँ स्क्रीनशॉट नहीं लगेगा आपको, अभी वीडियो थोड़ी देर में मिल जाएगा, आप देख के नोट कर लेंगे। और ये जितने भी स्क्रीन पे हैं लिखे हुए आपको ये पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएगा। एवरीथिंग इज क्लियर, ओके। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अब जिन बच्चों के कुछ एक डाउट थे वो पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं, बाकी हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। नेक्स्ट क्लास कल है और कल की टाइमिंग सात बजे एग्जैक्ट रहेगी और कल इस चैप्टर को हम पूरी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। फिर अगला चैप्टर होगा हमारा कॉस्ट ऑफ कैपिटल का, ठीक है। जिसको नोटिंग वगैरह करना है वो नोटिंग कर ले।